करण, आपको vivian से क्या प्रॉब्लम है? जी हाँ, करणवीर मेहरा से ये बड़ा सवाल पूछा गया है और साथ ही साथ उनकी ईगो पर भी सवाल उठाए गए हैं। चलिए बात करते हैं दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो इस वक्त सेट पर से बड़ी खबर हमारे सामने आ रही है और खबर के मुताबिक भाई पता चल रहा है कि इस बार जो है करणवीर मेहरा पर बड़े सवाल जो है उठाए गए हैं, उनसे बड़े सवाल पूछे गए हैं। जिन सवालों में एक सवाल तो ये भी है कि आखिरकार वो क्यों vivian के पीछे पड़ गए हैं भैया। यहाँ पे वो vivian को क्यों लीडर बने देखना चाहते हैं, वो लीडर वो खुद क्यों नहीं बनना चाहते? अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो किसी को बतौर लीडर, तो वो लीडर आप खुद क्यों नहीं बनना चाहते? क्या आपकी ईगो आड़े आ रही है? यहाँ पे यही सवाल किए गए हैं, क्योंकि अविनाश के मामले में ज्यादा यही दिखा है कि भाई इनकी ईगो लगातार सिर चढ़कर बोल रही है और उसी ईगो की वजह से ये कलेश हो रहे हैं, उसी ईगो की वजह से सारे बखेड़े घर के अंदर हो रहे हैं। और यहाँ पर करणवीर मेहरा को खुद घर वालों के खाने की कोई चिंता नहीं है, उल्टा वो vivian पर उस चीज का इल्जाम लगा रहे हैं। आप सभी को क्या कुछ है इस बारे में कहना? हालांकि मैं ये चीज नहीं कहूंगी कि ये कंफर्म्ड न्यूज है भाई, ये सिर्फ खबरें हैं, रूमर्स। तो देखते हैं क्या होता है वीकेंड का वार में, कितने एक्साइटेड हैं कमेंट्स में बताइएगा जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।